नमस्कार भागवान भाईो भागवान भाईो यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें भागन वायो यदि आपके मन में किसी भी तरह के कोई भी प्रशने तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हाँ यदि आप कुछ जानकारिया साजा करवाना चाते हैं या फिर कुछ सुजाब भी देना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स पर डिक्कर दे सकते हैं तो भागन गायो आज की इस वीडियो में हम सेव के बगीचों में पौदों को दिये जाने वाले एक ऐसे पोशक तत्तों के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं जिसकी कमी के परिडाम सोरूप पौदों में, फ्रूट्स में उसकी क्वालिटी में डिफरेंसे जा जाते हैं तो भागन गायो जिस पोशक तत्तों की हम याँ पर बात करने जा रहे हैं वो है बोरौ बाजार में इसको आम तोर पर बोरौन के नाम से जाना जाता है वैसे तो अन्य सभी तरह के पोदों में उचित विकास, पैदावारों, भड़ोतरी के लिए नामा परकार के पोशक तत्तों की आवश्यक्ता होती है परंतु बोरौन का अपना ही एक अलग सा रोल होता है बोरौन एक माइक्रो न्यूटेंस का काम करता है वागवन भाईू जो सेव की फूल बोलें चाहे प्रागन या फल बोलो या फिर फल की क्वालिटी बोलो इन सबी के विकास के लिए इसका महत्तपून योगदान होता है वैसे तो हमारे प्लांट्स को बोरौन की बहुत कम मातरा उपलब्द होनी चाहिए परन्तु फिर भी इसकी कमी से कई विकारों कई विमारियों को प्रोथ सहान मिलता है इसकी कमी के परिडाम सरुप हमारे पेड़ों में कई तरह की डेफिशेंसिज आती है और फ्रोट भी क्वालिटेटिव नहीं हो बाता है बोरौन नॉर्मल टिशू के विकास के साथ साथ जो हमारे प्लांट्स के नॉर्मल टिशू जोते हैं वागवन वाईयो जैसे जायलम्स गरह होए उनके विकास के साथ सेल वाल की सरचना में भी मित्वपूर भूमिका निभाता है अगर सही मात्रा में पौदों को बोरौन उपलब्द नहीं होता है तो यहो पॉलिनेशन में बलोतरी नहीं कर पाता है वागवन वाईयो हमें सही मात्रा में अपने प्लांट्स के लिए वोरौन की आवश्यक्ता होती है ताकि पॉलिनेशन भी सही से और फूट की सेटिंग भी हो और फूट की क्वालिटी भी बेतर हो जो ये वोरोन होता है यो पॉलेन जर्मीनेशन के साथ साथ जो पॉलेन होता है उसके विकास के साथ साथ पॉलेन ट्यूब के गठन में भी महत्वपून बूमी का निवाता है यह बिटर पिट स्पॉर्ट की जो दिक्कत होती है भागवायों उससे समंदित समस्या का भी समाधान करता है और साथ कि समस्या होती है इन सबी समस्याओं का निराकरन हम बोरोन के माध्यम से कर सकते है भागवन भाईयो हम आज बोरोन से सब्दित सबी तरह की जानकारियों को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं तो भागवन भाईयो से हमारी आशा रहती है कि अन्त तक हमारे वीडियो के साथ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे ताकि आप पूरी पूरी जानकारी हासिल कर सके और हम भी आपको अपना जो हमारे पास थोड़ा बहुत नौलेज है आप लोगों के मदे साजा कर सके तो भागवन वायो सबसे पहले बात करते हैं बोरोन के गोल की जब भी भागवन वायो का गोल बनाते हैं तो इसे त्यार करते हैं तरह तरह की साफदानिया भी बरतनी होती है और हमें कई तरह की जानकारी भी होनी चाहिए होती है वैसे तो भागवन वायो को सभी तरह की जानकारिया होती है फिर भी भागवन वायो जब भी आप बोरोन का मिश्रन बनाते हैं कोई भी मिश्रन आप त्यार करना चाहते हैं मिश्रन को त्यार करते समय हमें उसको पहले छोटे वर्तन में त्यार करना होता है मिक्स करना होता है या 5 या 10 लिटर के बकेट में हमने पहले घोल को त्यार करना होता है ताकि जो रसाय नहीं करिया है भाग अनल वाईओ अच्छे से हो सके तो 10 लीटर के या 5 लीटर के बार्ती में हमने बौरॉन को पानी के साथ मिलाना है तप पस्चाथ भाग अनल वाईओ 200 लीटर के पानी के ड्रम में इसको मिलाना होता है तो इस बात का विशेश त्यान रखें बोरोन को भागोन भाई सिंगल भी अपलाई कर सकते हैं केवल अकेले बोरोन को भी अपलाई कर सकते हैं अगर भागोन भाई चाहते हैं कि समय की बच्चतों तो इसके साथ आप इंसेक्टिसाइड का भी यूज कर सकते हैं इन्सेक्टिसाइड आप बेशकिस के साथ अपलाई कर सकते हैं तो भागन भाईयो अब बात करते हैं बोरन की हमारे प्लांट्स पर किस तरह के प्रभाव होते हैं किस तरह की भूमी का अधा करता है हमारे बगीचों में हमारे फूल और प्रागन पर तो जैसा कि हमने पहले भ प्रागन हो या फिर फ्रूट की सेट हो उसमें भी बहुत ज्यादा है जिसके परिजाम सरूप हैवी क्रॉप हमारे बागों में आ सकती है यह पत्तों से जो पोशक तत्तों होते हैं उनको फल तक पुंचाने भी पुंचाने में भी बहुत ज्यादा मेतपुन हेल्प करता है जो पुंचाने की जायलम जो लेयर होती है जायलम जो एक तंटू जो टन्टू होता है उसके माद्यमसे यह हमारे फल पत्तों से फूल तक पहुंचाता है जायलम से लेटेड में ये पिछली वीडियो में भी भागोंवायो चर्चा की थी तो जायलम के लिए और अधिक करने के लिए आप जायलम के लिए उपर दिये गए आई बटन पर क्लिक करके वीडियो के माध्यम से विस्तित्यानकारी हासिल कर सकते हैं तो भागोन गायो यह पॉलें ट्यूब के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निवाता है और जो बीटर पिट्स फॉर्ट होता ह तो भागोन अब बात करते हैं बोरोन की कमी के परिडिदाम शरूप हमारे लागों में फलों पर, प्लांट पर, किस तरह के जो लक्षन दिखाई परते हैं उनके बारे में जो थोड़े बहुत लक्षन हमें मालूम हो सकते हैं उनके बारे में हम विस्तित चर्चा करेंगे तो वागोन भायू सबसे पहले अगर हमारे वागों में डाई बैक की प्रॉब्लम आती है शूट्स पे तो समझ लेना की बोरोन की कमी है यानि की जो शूट है वो टिप से नीचे की ओर सुपना शुरू कर देता है जब यह प्रॉब्लम आती है तो वो उस समय हमारे वागों में पोदो पर बोरोन की कमी होती है या पिर कमपूल खिले या फ्रूट की सेटिंग ना हो तो उस समय भी बोरोन की कमी हो सकती है या फिर हमारे जो कॉर्वपित है उस पर अगर इसका जो अंधिक टिशु काले हो जाते हैं तो भी हमारे भागों में बोरौन की दिक्कत हो सकती है तो भागोन भायो ये थो थे कुछ लक्षन जो बोरन की कमी से हमारे भागों में अक्सर देखने को में थे जिसको B-deficiency भी कहा जाता है तो भागोन भायो अब बात करते हैं बोरन के application की कि कब बोरन को apply अपने plants पर किया जाए इसको apply करने के आम तोर पर तीन चरण होते हैं वागोन भायो इसको तीन चरणों में हम अपने वागों पर apply कर सकते हैं करो Agongone बाइओ बात करता है तो भागमन बायो बात करते हैं यहां पर तीन चलनों की बारी बारी, भारी से हम यहां पर चरचा करेंगे सबसे पहले आते हैं पहले चरन पर जो इसाय च्छिरका अब करने का प्रॉपर टाइमिंग रहती है pagagonमन बायू वो शुरू होती यह green tip से और खत्म होती है pink bird पर जब भी पहले चरण में आप लोग अपलाई करना चाहते हैं तो green tip से शुरू करें और pink bird तक ही पहले चरण में इसका चिर्काव करें ध्यान रहे भाग और वाई हो किसी भी तरह के इसके रेशो में परिवरतन ना करें जो 200 ग्राम का रेशो है वो सेहम रहना चाहिए इसको किसी भी तरह से हमंत, कम या ज़ादा, जयादा तो बिलकुल भी ना करें तो भाग वाई वाई उबात करते हैं दूसरे चरन की दूसरे चरन में जो इसके छिर्काव का समय रहता है वो रहता है फ्रूट सेट से लेकर मटर के दाने के जितने के साइज के बराबर यानि की पीनट साइज और फूट के सेट तक इसका समय रहता है इसके बीच में भागवनवाई कभी भी इसका छिड़काव कर सकते हैं तो तीसरे चरन्वी बाते हैं तीसरे चरन्प जो प्रूटसे भागं भाइ इसका रेता है तो तीसरे चरन्प में भागं भाइ इसका उज्ज से लेकर जैसे ही फल तुडान करते हैं उसके पच्चाथ दुसरे दिन से या फिर उसी दिन से जब हम पोस्ट हार्वेस्ट करते हैं जब हम तुडान करते हैं उसके पच्चाथ से लेकर हम लीफ हॉल सकते हैं free leaves, Philippians, जब तक कि हमारी पत्तियां न जढ़ जाए, उसे पहले ही हमने इसका चीरकाव करना होता है, लगबग 10-15 दिन पहले हमने इसका चीरकाव करना होता है, लीफ हॉल से 10-15 दिन पहले क्योंकि भाग उनवायो हम जानते हैं कि जो ये बोरो नहीं ये पत्तियों के माद्यम से ही सारा काम करता है बोरो नहीं नहीं जितने भी पोशक तत्तो है वो पत्तियों के माद्यम से ही हमारे प्लान तक पहुंचते हैं तो पत्तियों के गिनने से पहले ही सभी तरह के पोशक तत्तों का हमने यहाँ पर अपलाई करना होता है अपने भागों में, अपने विगीचों में तो भागों वायू यह तो थी है हमारी पोशक तत्तों से समन्दित कुछ एहम जानकारियां खास तोर पर जो हमारा बोरों ने बोरों ने समंदित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियान जो हमने अपने भागउन वायू के मद्या साजा करने की कोशिश करी है तो भागउन वायू आप लोग हमारे इस यूटूब चैनल के साथ बनने रहते हैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवादी हुएं कि आप हमें बहुत प्यारे प्यारे कमेंट भी करते हैं तो भागउन वायू इसी तरह का प्यार देने के लिए आप हमें सुझा भी दे सकते हैं भागउन वायू आपके सुझा बहुत ही ज़्यादा मेत्वपूर्ण